Xiaomi 11 Lite NE 5G के battery drain test वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। 100% ये अभी फुल चार्ज है, आप देख सकते हो आराम से। इसका बैटरी ड्रेन तो हम लोग करने ही वाले हैं, साथ में इसका gaming review वीडियो भी आपको मिल जाएगा इसी में। तो वीडियो बस आपको एंड तक देखते रहना है। अब सबसे पहले इसका हम टेम्परेचर भी चेक कर लेते हैं बैटरी ड्रेन स्टार्ट करने से पहले, ताकि आइडिया हो जाए कि हीटिंग इशू कोई है कि नहीं इसमें। तो टेम्परेचर यहाँ पे चेक करेंगे तो वो आपको स्टार्टिंग में 33, 34 जो नॉर्मल टेम्परेचर है वो आपको मिलेगा। इससे ज़्यादा कुछ टेम्परेचर है नहीं अभी। तो मॉर्निंग का टाइम से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, देखते हैं कितने घंटे तक इसका बैटरी ड्रेन हम कर पाते हैं। इसके अलावा अब BGMI मैंने ओपन कर लिया है। यहाँ पे कुछ फैक्ट मैं शेयर करना चाहूँगा वीडियो से रिलेटेड। सबसे पहले तो आपको बता दूं कि टाइमर वगैरह मैं ऑन कर देता हूँ। इसके ग्राफिक्स वगैरह भी आगे चल के आपको दिखा दूंगा क्या ग्राफिक्स मिलते हैं, और gaming review भी आपको मिल जाएगा। Qualcomm snapdragon 778G 5G इसमें प्रोसेसर मिलता है। ब्राइटनेस मैंने मीडियम पे रखा है, और हाँ मैंने एकदम इंटेंस बैटरी ड्रेन किया है, जहाँ पे मैंने 1080p पे ऑल टाइम पूरे टाइम एकदम स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू रखा है। तो 1080p पे अभी से स्टार्ट कर दिया है, और आगे स्क्रीन रिकॉर्डिंग आपको दिखा भी दूंगा कितने घंटे पूरा एकदम से जो 100% किया है वो दिखा भी दूंगा आगे चल के। तो सबसे पहले ग्राफिक्स यहाँ पे इसके चेक करेंगे। बाई डिफ़ॉल्ट जो ग्राफिक्स आते हैं वो एच डी हाई पे आते हैं, लेकिन अल्ट्रा फ्रेम रेट के ऑप्शन भी मिलता है जब बैलेंस पर करोगे। इसके अलावा स्मूथ पर अगर ग्राफिक्स करते हो तो आपको एक्सट्रीम फ्रेम रेट तक आप जा सकते हो, that mean sixty F P S आपको इसमें आराम से मिल जाएगा। एच डी आर का भी ऑप्शन मिलता है वहाँ पे अल्ट्रा फ्रेम रेट तक। तो हम स्मूथ और एक्सट्रीम फ्रेम रेट पर खेलने वाले सिक्सटी एफ पी एस पे यहाँ पे गेमिंग एक्सपीरियंस इसमें कैसा हो पाता है आगे चल के देखेंगे। सीधा आपको 50% के इसके रिजल्ट पे मैं लेके चलता हूँ। देखिए यहाँ पे पौने तीन घंटे, दो घंटे और अब, आ, 43 मिनट के आसपास यहाँ पे इसका टाइम कंप्लीट हो गया। तो अब इसके मैं आप बैटरी से रिलेटेड स्टेट्स आपको दिखा देता हूँ। हाँ, सबसे पहले आप देखोगे कि पौने तीन घंटे इसका 50% बैटरी चल गया। स्क्रीन रिकॉर्डिंग अभी भी आप देख सकते हो उतना ही टाइम स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी चालू है। तो यहाँ पे आप सेटिंग मेन्यू में जाएंगे और बैटरी वाले सेक्शन में जाके इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। तो बैटरी एंड परफॉर्मेंस वाली सेटिंग में हम लोग चलते हैं। आप देख सकते हो 50% अभी चार्ज है, तो 50% चार्जिंग इसका, सॉरी बैटरी इसका बाकी है। अभी भी 50% हमने ड्रेन कर लिया। और यहाँ पे जो टाइम भी मैच कर रहा है, 2 घंटे और 45 मिनट के आसपास टाइम भी यहाँ पे इसी में दिखा रहा है। तो सारे स्टेट्स मैच कर रहे हैं अपने। अभी आगे चल के देखेंगे तो टेम्परेचर भी चेक कर लेते हैं, इतनी देर में हीटिंग इश्यू कुछ हुआ कि नहीं। 40 तक यहाँ पे टेम्परेचर गया है, 40, 41 के आसपास आप बोल सकते हो। तो 40 तक गया है तो थोड़ा सा हल्का सा आ, हीट हुआ है, कोई हीटिंग इशू है नहीं, कोई ज़्यादा कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो अब यहाँ पे मैं इसके गेमिंग की भी बात कर लेता हूँ। एक बार गेमिंग से रिलेटेड एक वीडियो आप देख सकते हो।
Clear! Reloading! Nice shot!
Enemy down! Cover me! Clear! Kill! No mercy!
तो फ्रेंड्स एम टू फोर हो या फिर ए आर हो, सब आप अच्छे से इसमें चला पाओगे, स्प्रे वगैरह एकदम गजब दे पाओगे, हीटिंग इशू है नहीं, लेग वगैरह कुछ होता नहीं है। 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आता है और यहाँ पे 60 एफ पी एस पे हम लोग खेल रहे हैं तो स्मूथनेस अच्छी है, ग्राफिक्स वगैरह भी अच्छे मिलते हैं, एमोलेड डिस्प्ले है तो कोई भी दिक्कत की बात नहीं है। गेमिंग एक्सपीरियंस मेरा काफ़ी अच्छा रहा। ये मैं आपको फुल बैटरी ड्रेन करने के बाद में जो इतना घंटा लगातार खेल पाया उसके बाद मैं आपको रिव्यू दे रहा हूँ, तो मुझे कहीं भी कोई भी लेग नहीं फील हुआ, एकदम लेग फ्री एक्सपीरियंस था और स्मूथनेस भी अच्छी है, ग्राफिक्स अच्छे हैं, सब कुछ अच्छा ही आपको इसमें मिल जाता है। तो गेमिंग के लिहाज से भी एक अच्छा फ़ोन है, qualcomm snapdragon seven seven eight G processor के साथ अच्छे से ऑप्टिमाइज्ड है। अब यहाँ पे इसका 100% बैटरी ड्रेन हमने कर लिया है तो उसका रिजल्ट आपको मैं शो कर देता हूँ। पाँच घंटे का करीब टाइम हो गया, चार हज़ार दो सौ पचास एम एच बैटरी आपको मिलती है और BGMI हम लगातार खेल रहे हैं, वो भी टेन एट्टी पी पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके। स्क्रीन रिकॉर्डिंग दो तीन परसेंट पे आने के बाद ऑटोमेटिक बंद हो गया। आप देख सकते हैं एक्टिव टाइम पाँच घंटे दो मिनट इसमें भी दिखा रहा है और वही सेम टाइम अपना है। और इसके आप स्टेट्स भी देख सकते हो। तो मैं आपको वो जो रिकॉर्डिंग है वो ऑटोमेटिक बंद हो गई थी तो वो भी दिखा देता हूँ, क्योंकि दो तीन परसेंट पे आने के बाद इसने ऑटोमेटिक ही बंद कर दिया था। तो अब यहाँ पे इसका एक बार टेम्परेचर भी चेक कर लेते हैं। टेम्परेचर 41 के आसपास ही गया, ज़्यादा नहीं गया। तो हीटिंग इश्यू भी नहीं है, आ, गेमिंग परफॉर्मेंस भी अच्छी मिलती है और बैटरी बैकअप भी आप देख सकते हो। इतना इंटेंस बैटरी ड्रेन करने के बाद पाँच घंटे लगातार आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी कर रहे हो टेन एट्टी पी पे और गेमिंग भी कर रहे हो तो अच्छा ही बैटरी बैकअप आपको मिल जाता है। थर्टी थ्री वोल्ट का चार्जिंग भी है और ये स्क्रीन रिकॉर्डिंग आप देख सकते हो, ये फुल टाइम इसका देख सकते हो चार घंटे सत्तावन मिनट, तो वही पाँच घंटे के आसपास इसका टाइम है। I hope आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। Thanks for watching, thank you very much.